महराज गंज जले के बिच्मन गंज थाना च्छेत्र में धानी गाउं में बुदबार दोपहर बड़ा हाथसा हो गया पंखा चुलाने के लिए बोर्ड में स्विच ओन करते समय करेंट की चपेट में आकर मा बेटी की मौत हो गई इस हाथसे के बाद कहराम मच गया है आपको बता दें कि धानी गाउं की 35 वर्षिय निशा चौदरी बुदबार दोपहर इशनान करने के बाद फरराथा पंखा चुलाने के लिए स्विच ओन करने पहुची इस दोरान वो करेंट की चपेट में आकर तडपने लगी मा को छटपटाता देख उनकी 14 वर्षिय बेटी करिस्मा उसे बचाने के लिए पकड़ कर खीचना चाही इस दोरान पंखा उन पर गिर गया दोनों करेंट की चपेट में आ गई हादसे के समय घर में कोई नहीं था कुछ देर बाद पडोस के किसी ने देखा तो सोर मचाया प्रधान ने एमूलेंस मंगा कर दोनों को CHC विजवाया लेकिन दोनों को नहीं बचाया जा सका